Ammeter Modulation Ammeter Modulation में यह हमारा जो NPN transistor है यह हम इसे circuit की बात करें यह connected है से collector RFC के साथ जिस पे हम PCC supply प्रोवाइड कर रहे हैं यह radio frequency choke है जो radio frequency प्रोवाइड को set करता है R1, R2 और R1 यह voltage divide का काम करते हैं वो और self-biasing provide करते हैं यह जो circuit है जो transistor के base पे हम carrier signal send करते हैं जो कि हमारे crystal oscillator है उसके तुरू जो output आती है RF carrier signal की जो output आती है उसको हम send करते हैं अपने ammeter modulator के modulator के base पे और modulating signal यहां से send किया जाता है यह send हो इसको हम send करते हैं ammeter पे और यह जो हमारा transformer है यह impedance matching करता है capacitor land में हमारे यह section है यह हमारा tuned circuit की तरह वर्क करता है particle frequency पे tune करता है हमारी frequency को coupling capacitor इन दोनों को couple करता है और transfer में impedance matching करता है input output की और output पे जो हम मेरे पास am output यानि modulated output आती है उसको हम antennas के थुरू जो भी हमारा signal हो आता है जो modulated होता है उसको हम antennas के थुरू send करते हैं और यह जो वी-सी के साथ जो capacitor connected है इसका काम होता है कि जो हमारे वी-सी सप्लाई कर रहे है उसकी जो RF output आती है यहाँ पे यह RF सी चोक RF को produce करता है जो RF output जाती है उसको maintain रखता है अगर हम इसकी working देखें तो यहां से हमारे पास क्या जाएगा carrier signal जो की crystal oscillator की output जाया है RF carrier signal जिसकी frequency क्या होती है हाई होती है यह थोड़े से सब्सक्राइब करवाता है इसकी frequency हाई होती है और यहां से यह जाएगा हमारे बेस जो टांजिस्टर है हमारा उसके बेस और अनदर साइड से मारा जाएगा यह मारे ट्रांसफोर्मर वन के थू जाएगा यहां पर क्या होगा यह दोनों signal mix होंगे और coupling capacitor के थूर्व यह सिगनल हमारे में जाएंगे यहां पर आउट्पूट आएगी वह मोडूलेटिड आउट्पूट आइगा जिसमें क्या करती है और जो भी हमारा सिगनल मोडूलेटिड सिगनल होगा इसकी वेफोर्म कुछ ऐसे होंगी यह हमारी मोडूलेटिंग सिगनल है जो कि हमने सेंट की थी अपने एमिटर पे जो हमारा एंट्पें ट्राजिस्टर होगे एमिटर पे सेंट की थी करेंगा यहां पर जो आउट्पुट आती है वह कुछ इस तरह की आती है और यह सिगनल हमारा मोडूलेटिड सिगनल होता है जो की आउट्पुट पे आता है इस सिगनल को हम क्या करते हैं ट्रांस्मीटर यानी सब्सक्राइब करते हैं जितने हमें चाहिए से हमारा मोदुलेश्ट बग करता है और जो मेंलेश्टिक रिजक्टिक्स होती है वह बेस मोडुलेशन और के बीच की होती नहीं